अरे मोधी चाचा उतारो हमें बहुत ड़र लग रहा है मर जाओंगा उतारो जल्दी से अरे अखलेस बेटा अगर तुम्हारा हाथ पर टूटेगा तो मैं इलाज करवा दूँगा अबे भी मेड़े पास में से हैं ठीक है बेटेड़ो अरे अखलेस बाई अगर तुम इस गाड़ी पर पेठे रहोगे तो मैं तुम्हें गिफ्ट करूँगा एक भाईसा जो कि तुम्हारे काम आएगा चायोगी बाबा तुम भी फालतू के बात करते रहते हो मैं भाईसा लेकर क्या करूँगा अरे अखलेस बाई लगता है तुमने नहीं समझे मेरे बात को सुनो मैं बताता हूँ तुम्हारे पास भैसी है ना मेरा वला भैसा ले लोग ना बच्चा देगा मेने में दस बार अरे क्या योगी बाबा बक्वास कर रहे हो अभी तेक मेरा खेद नहीं जुताई हुई है तुम दोनों भैसा भैसी के बात कर रहे हो है बेक्फूफ कही का अरे योगी बेटा ऐसे भुका पिने से काम नहीं चलेगा कुछ काम धन्धा करो नाई मोधि पापा मैं अकेले काम नहीं करूंगा अकलेज भाई को बिकायो साथ में काम करने के लिए आरे योगी बाई तुम पागल हो गए हो क्या मैं अकेले ही काम करूंगा काम करते करते हाथ पर दर्ध करने लगा है औरे बेटा लगता है तुम दोनों पागल हो गए हो तुम दोनों काम नहीं करोगे तो खेट सुख जाएगा दान कैसे हो जाओगे देखो पापा अगर आप मुझे अक्वेले काम करवाओगे तो मैं दवा खाके मर जाओंगा तुम देखते रहना अरे अखलेस बेटा मर जाओगे तो दुनिया में किसका क्या लेके जाओगे बेटा अरे अखलेस भाई मैं काम नहीं करूंगा साब साब बोल दिया ठीक है ओ यारते मैंने छोटू की जान ले ली है अब तुम्हारी बाड़ी है कहीं भागना मात तुम पिता के नाम पे कलंको मैंने तुम्हें भी मारवा दूंगी जैसे तुमने मेरे अश्मेंड छोटू को मरवाया है अरे आरते तुम जब मुझे मनवाओगे जब जिन्दा रहोगी तब ना मैं पहले ही तुमको मार दूंगा देखता हूँ कौन बचाने आता है तुमको नो आय पिता जी बाले में भी द्वाबन कर रहे हूंगी मगर तुम्हारे घर पर पर रखने नहीं आउंगी मैं जा र लागने नहीं देंगे तुमको भी मार के एक साथ लास्ट लाइंगे ठीक है तो दोस्तों यह वीडियो सिर्फ इंटर्टेन्मेंट के लिए है अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें दन्याओं